प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, हमारे इस चैनल पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में निकटन करना सीखेंगे। निकटन क्या है, जिसको इंग्लिश में नियरेस्ट कहा जाता है, Nearest value. कोई भी चीज़ जब आप आंकड़े से आकलन करके बताते हैं तो उसको लगभग में बताते हैं, तो उसी को कहा जाता है निकटन। जैसे आप कोई किसी चीज़ को देख करके बता रहे हैं कि लगभग इतना किलोमीटर होगा, इतना मीटर होगा, इतना ग्राम होगा, इतना रुपया होगा, आप उसको देख करके बताएंगे तो उसी को कहा जाता है एक आकलन। उसी आकलन को निकटन करना। निकटन करना क्या है? निकटन करने का मतलब यह है कि Nearest value निकालना। किसी भी चीज़ की, किसी भी संख्या का Nearest value कैसे निकाला जाता है, आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि निकटन कैसे किया जाता है। निकटन निकटन का मतलब यह हुआ कि किसी चीज़ के लगभग बारे में जो आंकड़ा दिया जाता है उसको कहा जाता है निकटन। तो निकटन को हम सन्निकट भी कह सकते हैं या इसको कह सकते हैं Nearest value. तो निकटन या सन्निकट वैल्यू या Nearest value कैसे निकाला जाता है। अब आपको इसमें देखना है कि आपको निकटन कितने में करना है, दस के लगभग में करना है कि सौ के लगभग में करना है कि हज़ार के लगभग में करना है। आपको किस में निकटन करके बताना है। अगर आपको दस में निकटन करना है कैसे करना है, और सौ में करना है तो कैसे करना है, और एक हज़ार में करना है तो कैसे करना है। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में इसके बारे में पढ़ते हैं। तो पहले हम पढ़ेंगे कि दस का अगर निकटन करना होगा तो कैसे करेंगे। अगर दस में हमें निकटन करना है या दस में Nearest value निकालना है तो हम क्या करेंगे। चलिए इसको हम कुछ नंबर्स लेकर के उसमें हम आपको कैसे करना है आपको क्लियर करके दिखाते हैं और इससे आपको अच्छे ढंग से समझ में आ जाएगा। कुछ हम इस तरह से नंबर्स ले लेते हैं। जैसे देखिए ये लिखा गया है चार। अब इसको निकटन करना है दस में। अब आप इसको दस में निकटन करेंगे तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पाँच है, यहाँ आठ है, यहाँ नौ है, यहाँ इक्कीस है। इन सबको आपको निकटन करना है दस में। इसको निकटन करने के लिए आप कैसे करेंगे, इसको देखिए हम कैसे करेंगे, आपको याद रहना चाहिए। देख रहे हैं यहाँ पर हमें निकटन दस में करना है। जब दस में करना है तो आप ये जानते हैं कि अगर कोई भी संख्या पाँच हो या पाँच से ऊपर हो, जैसे छः हो, सात हो, आठ हो, नौ हो, तो उसको एक लगभग में जब माना जाता है तो इस तरह से हम उसको मानते हैं कि वह संख्या जो होगी वो दस के करीब होगी। तो इसी तरह से अब देखना है यहाँ पर चार को, चार को आपको निकटन में लिखना है। तो जब चार को आपको निकटन में लिखेंगे में लिखेंगे तो इसकी वैल्यू आपको लिखना पड़ेगा, ये शून्य हो जाएगा। जब इसको निकटन में करेंगे तो शून्य होगा। इसी तरह से देखिए तीन है, तीन भी संख्या जो है ये देख रहे हैं पाँच से कम है, इसलिए इसका भी शून्य हो जाएगा। देखिए अब ये पाँच है, पाँच का जब निकटन दस में करेंगे तब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगा दस। इस तरह से दस हो गया। आठ का जब निकटन करेंगे तो चूंकि आठ पाँच से बड़ा है इसलिए इसका भी दस हो जाएगा। देखिए नौ, ये भी हो जाएगा दस। अब देखिए यहाँ पर इक्कीस है, इक्कीस में अब आपको देखना है इकाई का अंक, इकाई का अंक इसका एक है और एक ये पाँच से छोटा है, इसलिए जब इसका निकटन करेंगे तो यहाँ पर जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस। इस तरह से इसका बीस हो जाएगा। इसी तरह से हम कुछ और संख्याओं को कर लेते हैं। जैसे देखिए पचपन लिखा गया है, पचपन को आप निकटतम कैसे करेंगे दस में, तो आपको देखना है पचपन, पचपन में देख रहे हैं यहाँ पर इकाई के अंक पाँच है और ये पाँच जो है पाँच पाँच के बराबर है, तो इसलिए ये कितना हो जाएगा, अभी दस बढ़ जाएगा। जब दस बढ़ जाएगा तो हो जाएगा पचास दस साठ हो जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए छः सौ पैंतालीस लिखा गया है। छः सौ पैंतालीस में देखिए इकाई के स्थान पर पाँच है, तो पाँच है तो ये इसको निगलेक्ट कर देंगे, इसको हटा देंगे तो और ये हो जाएगा पाँच। इसके बगल की संख्या एक अंक बढ़ जाएगी तो हो जाएगा कितना, ये हो जाएगा छः सौ पचास। इसी तरह से देखिए यहाँ पर ये देखिए नौ है, ये बढ़ जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, तो कितना हो गया ये, ये हो गया नौ हज़ार।
आशा कर
करते हैं कि आपको अब दस में निकटन करना, दस में नियरेस्ट वैल्यू निकालना आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसी तरह जैसे देखिए सात सौ छप्पन है तो सात सौ छप्पन को आप यहाँ पर से छः को रिप्लेस करेंगे, इसके स्थान पर जीरो करेंगे और इसके बाद पाँच के स्थान पर छः हो जाएगा क्योंकि छः पाँच से बड़ा है, और इसके बाद ये हो जाएगा सात। इस तरह से सात सौ छप्पन का नियरेस्ट टेन में करेंगे तो इसके वैल्यू आ जाएगी सात सौ साठ। देखिए इस तरह से निन्यानवे है, निन्यानवे में देख रहे हैं यहाँ पर नौ है तो जब नौ को हटाएंगे तो जीरो हो जाएगा और नौ के बाद देख रहे हैं नौ लिखा है तो नौ एक दस हो जाएगा। इस तरह से निकटन इसका सौ हो गया। तो आशा करता हूँ कि दस में नियरेस्ट वैल्यू निकालना आपको बहुत ही सरल ढंग से समझ में आ, आ गया होगा। इसके बाद हम निकालेंगे सौ में निकटन करना है तो सौ में निकटन करने के लिए हमें क्या करना है, सेम उसी तरह से इसमें भी आपको देखना है।
हंड्रेड
अब सौ में निकटन वैल्यू कैसे निकाल, हंड्रेड में आपको वैल्यू निकालने के लिए आपको हमेशा ध्यान देना होगा कि जैसे अब आप जानते हैं कि इसके ये देख रहे हैं सौ है, तो सौ का आधा कितना होगा, पचास होगा।
नियरेस्ट निकालेंगे।
इस तरह से आपको ये दिमाग में रहना चाहिए कि अगर कोई भी राशि पचास होगी या पचास से ज़्यादा होगी तब इसको हम लगभग सौ में कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे अगर कोई लिखा गया है चार सौ पचपन, तो अब यहाँ पर देख रहे हैं कि पचपन जो है पचास से ज़्यादा है, इसलिए हम इस पूरी राशि को लिख देंगे कि ये पाँच सौ रुपया हो जाएगा, पाँच सौ हो जाएगा रुपया, चाहे कुछ भी हो। तो इस तरह से हम सौ में निकटन इस तरह से कर लेंगे। तो चलिए हम सौ में निकटन करते हैं। तो देखिए सौ में निकटन करने के लिए कुछ नंबर से इस तरह से दिए गए, इसको आप हमें निकटन में करना है। तो देखिए एक सौ उनचास है, अब एक सौ उनचास को आपको सौ के निकटन में लिखना है। तो एक सौ उनचास को सौ के निकटन में कैसे लिखेंगे, तो देखिए उनचास देख रहे हैं, उनचास जो दिया गया है ये पचास से कम है, इसलिए हमें अगर हम इसको यहाँ से इस तरह से जब इसको रिप्लेस कर देंगे, इसको हटा देंगे, तो हम इसको लिख देंगे केवल एक और जीरो जीरो। उनचास को हटाएं क्योंकि उनचास जो है पचास से कम है, इसलिए हम इसको केवल इस तरह से लिखेंगे, सौ हो जाएगा। इसी तरह से देखिए तीन सौ चौंतीस, चौंतीस हम देख रहे हैं, ये चौंतीस जो संख्या दी गई है यह पचास से कम है, इसलिए इसका निकटन वैल्यू सौ में जो होगा ये हो जाएगा तीन सौ। इस तरह से इसको तीन सौ लिखेंगे। यहाँ देखिए नौ सौ पैंतालीस यहाँ पर भी देख रहे हैं, पैंतालीस जो है पचास से कम है, इसलिए इसको हम लिख देंगे, हो जाएगा नौ सौ। इसी तरह से देखिए अब यहाँ पर यहाँ लिखिए, देखिए लिखा गया है कि नौ हज़ार पाँच सौ छप्पन, तो नौ हज़ार पाँच सौ छप्पन में आपको देखना इकाई और दहाई, ये देख रहे हैं छप्पन, छप्पन चूँकि पचास से ज़्यादा है, जब ये पचास से ज़्यादा है तो कितना हो जाएगा, पाँच एक छः हो जाएगा, इस तरह से हो जाएगा नौ हज़ार छः सौ। आठ हज़ार पाँच सौ तिरसठ, अब यहाँ पर देख रहे हैं तिरसठ, तिरसठ पचास से ज़्यादा है, इसलिए इसको हम लिख देंगे, ये हो जाएगा आठ हज़ार छः सौ, इस आठ हज़ार छः सौ हो गया। यहाँ पर देख रहे हैं ये छियासी है, छियासी पचास से ज़्यादा है, छियासी पचास से ज़्यादा है, इसलिए ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नौ एक दस, और इस तरह से इसका मान हो जाएगा सात हज़ार। आशा करते हैं कि ये आपको बहुत ही सरल ढंग से समझ में आ गया होगा। यहाँ पर देखिए तीन नौ चार पाँच छः है, पाँच छः देख रहे हैं छप्पन है, छप्पन जो है पचास से अधिक है, इसलिए इसको जब हटाएंगे तो यहाँ जीरो हो जाएगा और ये चार एक पाँच हो जाएगा, और इस तरह से इसको पढ़ेंगे उनतालीस हज़ार पाँच सौ, उनतालीस हज़ार पाँच सौ हो गया। आशा करता हूँ कि आपको बहुत ही सरल ढंग से निकटन करना।
हज़ार में।
नियरेस्ट थाउजेंड या नियरेस्ट वन थाउजेंड। तो इसमें भी आपको ध्यान देना है। इसमें भी अब आप जानते हैं कि एक हज़ार एक हज़ार को जब आपको निकटन में करना है तो एक हज़ार को निकटन करने के लिए तो आपको हमेशा ध्यान देना है कि एक हज़ार का आधा कितना होता है, एक हज़ार का आधा पाँच सौ होता है। इसलिए आपको हमेशा ध्यान देना है कि जिसका निकटन हज़ार में करना है वह राशि पाँच सौ हो या पाँच सौ से ज़्यादा हो तो हम उसको एक हज़ार लिख देंगे। उदाहरण के लिए आप उसको समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि कोई राशि इस तरह से लिखी गई है कि पाँच हज़ार नौ सौ पैंतालीस लिखा गया है। अब इसको आपको नियरेस्ट थाउजेंड में करना है तो यहाँ देखिए आपको देखना है कि नौ सौ पैंतालीस यह जो है यह एक लगभग ये पाँच सौ से ज़्यादा है। जब ये पाँच सौ से ज़्यादा है तो आपको क्या करना है, तब इसको जब आप निकटन करेंगे तो पाँच एक छः हज़ार हो जाएगा। इस तरह से इसका निकटन होगा। जैसे मान लीजिए कोई संख्या है पाँच हज़ार दो सौ पचास लिखा गया, आप देख रहे हैं दो सौ पचास ये पाँच सौ से कम है, इसलिए इसको केवल लिखा जाएगा पाँच हज़ार। तो आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम कुछ इस तरह से दिए हुए प्रश्नों को कर लेते हैं। जैसे देखिए लिखा गया है नौ सौ पैंतालीस को हम इस तरह से कैसे निकटन में करेंगे हज़ार में। अब आपको देखना है ये नौ सौ पैंतालीस पूरा, तो नौ सौ पैंतालीस देख रहे हैं पाँच सौ से ज़्यादा है, इसलिए इसका निकटन वैल्यू या इसके नियरेस्ट वन थाउजेंड क्या हो जाएगा, इसको हम लिख देंगे एक हज़ार। यहाँ देखिए तीन हज़ार एक सौ पंचानवे है, तो तीन हज़ार एक सौ पंचानवे आपको देखना है, ये एक सौ पंचानवे एक सौ पंचानवे ये पाँच सौ से कम है, इसलिए इसका निकटन वैल्यू जो होगा ये हो जाएगा केवल तीन हज़ार। इस तरह से। इसी तरह देखिए तीन हज़ार चार सौ पंचानवे, तीन हज़ार चार सौ पंचानवे में भी देख रहे हैं ये चार हज़ार, ये लिखा गया है तीन हज़ार चार सौ पंचानवे, तो चार सौ पंचानवे देख रहे हैं पाँच सौ से कम है, इसलिए इसका निकटन वैल्यू जो होगा ये हो जाएगा केवल तीन हज़ार। आशा करते हैं कि आपको अच्छे ढंग से समझ में आ रहा होगा कि चौबीस नौ दो दो हज़ार चार सौ बानवे, तो दो हज़ार चार सौ बानवे का आप कैसे करेंगे, इसको आप लिखेंगे, देख रहे हैं चार सौ बानवे, चार सौ बानवे देख रहे हैं पाँच सौ से कम है, तो इसलिए इसको आप केवल लिख देंगे, ये हो जाएगा दो हज़ार।
इसी तरह से देखिए यहाँ पर चार हज़ार नौ सौ पैंतालीस लिखा गया है, यहाँ देखिए नौ सौ पैंतालीस है, तो नौ सौ पैंतालीस को जब हटा देंगे तो हो जाएगा, क्योंकि देख रहे हैं पाँच सौ से ज़्यादा है इसलिए इसको हम लिखेंगे पाँच हज़ार। उनहत्तर हज़ार चार सौ पच्चीस, तो उनहत्तर हज़ार चार सौ पच्चीस को आपको देखना है। यहाँ पर देखिए चार सौ पच्चीस, चार सौ पच्चीस ये पाँच सौ से कम है, इसलिए केवल हम इसको लिखेंगे उनहत्तर हज़ार, उनहत्तर हज़ार हो गया। अगर यहीं पर पाँच सौ पच्चीस लिखा हो जाता, अगर यहाँ पर पाँच सौ पच्चीस लिखा होता तो इसको हम लिख देते, ये हो जाता सत्तर हज़ार, तो सत्तर हज़ार हो जाता। तो इसलिए आपको हमेशा ध्यान देना है कि किसका किस में निकटन करना है। प्यारे दोस्तों, आशा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।